हेलो बच्चों, आज हम लोग Coulomb's Law के बारे में पूरी जानकारी लेने की कोशिश करेंगे कि लॉ हमें क्या बताता है और उसके अंदर कितने कुछ इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स हैं जो आपको पता होने चाहिए, वो भी मैं एकदम फंडामेंटल क्लियर करूंगा। जैसे पॉइंट चार्जेस का कॉन्सेप्ट क्या होता है, उसके बाद vector form of Coulomb's Law भी हम लोग समझेंगे और उसके साथ साथ हम ये भी देखेंगे कि एक न्यूमेरिकल लगा के कि इसका एप्लीकेशन क्या होता है। तो चलिए फटाफट बात शुरू कर लेते हैं, यानी Coulomb's Law के बारे में पूरी जानकारी हम लेने वाले हैं। शुरू करते हैं। जैसा आपको मालूम है कि जो फोर्सेस बिटवीन इलेक्ट्रिकल चार्जेस, यानी चार्जेस के बीच में लगते हैं फोर्सेस, ये कई पिछले क्लासेस से आप पढ़ते चले आ रहे हैं। अगर वो लाइक चार्जेस होते हैं, एक जैसे चार्जेस, वो एक दूसरे को रिपेल करते हैं, ये आपको मालूम है जैसा कि आप इस डायग्राम में देख रहे हैं। दूसरी बात देखिए कि अगर वो अनलाइक चार्जेस होते हैं तो अनलाइक चार्जेस एक दूसरे को अट्रैक्ट करते हैं। अब सवाल ये उठता है कि ये जो चार्जेस हैं वो एक दूसरे को कितने फोर्स से अट्रैक्ट करते हैं या कितने फोर्स से रिपेल करते हैं। इसलिए हेडिंग में लिखा है how much force. यही Coulomb's Law होता है, यही Coulomb's Law हमको बताता है कि दो चार्जेस अगर रखे हुए हैं तो आपस में कितने फोर्स से वो अट्रैक्ट करेंगे या रिपेल करेंगे, क्योंकि ये जानकारी तो थी रिपल्शन और अट्रैक्शन की। तो ये कूलाम साहब हैं, इन्होंने ये फ्रेंच साइंटिस्ट थे, इन्होंने ये आपको या हमको फार्मूला दिया कि आखिर इन दो चार्जेस के बीच में कितना फोर्स लगता है, और वैक्यूम के अंदर जो फोर्स लगता है उसकी वैल्यू होती है F is equal to one upon four pi epsilon naught Q one Q two upon R square. Q one इसका चार्ज है, Q2 इसका चार्ज है, इसके बीच की जो दूरी है वो आर है, और ये एक कांस्टेंट होता है one upon four pi epsilon naught. ध्यान रखिएगा कि जो Coulomb's Law होता है वो पॉइंट चार्जेस के लिए ही वैलिड होता है। पॉइंट चार्जेस क्या होते हैं अभी मैं आपको समझा दूंगा। अब यहां पर ये जो कांस्टेंट होता है one upon four pi epsilon naught, इसको कई बार शॉर्ट में के लिखते हैं, तो इसकी वैल्यू हमको याद होनी चाहिए नाइन इंटू टेन की power nine newton metre square per coulomb की पावर माइनस टू। और यहां पर एक क्वांटिटी आ रही है जो आप देख पा रहे होंगे, ये एप्सिलॉन not. इस एप्सिलॉन not की भी वैल्यू हमको मालूम होनी चाहिए, याद कर लीजिए आप, 8.85 इंटू टेन की power minus twelve coulomb square newton minus one metre square. इस एप्सिलॉन not को बेटा कहते क्या है, तो इस एप्सिलॉन not को कहते हैं permittivity of the free space. एक ये मीडियम की प्रॉपर्टी होती है जो ये डिसाइड करती है कि एक चार्ज दूसरे चार्ज पर कितना फोर्स लगाने वाला है। एप्सिलॉन not का मतलब हो गया permittivity of the free space. तो ये रहा कूलाम्स का जो नियम है या कूलाम्स का जो लॉ है। एक कदम और आगे हम लोग बढ़ाते हैं, अब ये समझते हैं मीनिंग ऑफ पॉइंट चार्ज, क्योंकि हम लोगों ने डिस्कशन क्या किया है कि जो Coulomb's Law होता है वो केवल वैलिड होता है पॉइंट चार्जेस के लिए। तो आखिर ये पॉइंट चार्जेस हैं क्या? तो पॉइंट चार्जेस के बारे में जो जानकारी ये है कि जो साइज होता है चार्ज का और उनके बीच का जो डिस्टेंस है, साइज उस डिस्टेंस से काफी कम होना चाहिए, तो हम उसको पॉइंट चार्ज की तरह ट्रीट करते हैं। कई बच्चे समझते हैं कि पॉइंट चार्ज का मतलब होता है बहुत छोटा चार्ज, ये गलत धारणा है, मिसकंसेप्शन है। समझ में आया कि जो साइज है चार्ज का वो उन दोनों के बीच के डिस्टेंस से काफी कम होना चाहिए। यही बात यहां पर मैंने मेंशन की है। इसको और अच्छे से समझाने के लिए एक एग्जाम्पल है। आसमान में जो तारे दिखते हैं, देखिए हम यहां से जब तारों को देखते हैं तो वो पॉइंट चार्ज पॉइंट दिखते हैं, लेकिन असल में क्या वो छोटे हैं? वो तो बहुत बड़ा तारा हो सकता है। तो यही कॉन्सेप्ट है पॉइंट चार्ज का कि डिस्टेंस तारे और हमारे बीच में बहुत ज्यादा है, इसलिए उसको हम पॉइंट ट्रीट करते हैं। तो चार्ज का मतलब, ये जो पॉइंट चार्ज का मतलब क्या हुआ कि चार्जेस का जो साइज है उसके बीच का डिस्टेंस काफी अगर ज्यादा होगा तो उसको हम पॉइंट चार्ज की तरह ट्रीट करेंगे। जैसे मैंने मेंशन भी किया है, पॉइंट चार्ज का मतलब ये नहीं समझना है कि ये छोटा चार्ज है। तो ये क्लैरिटी आपको मिलती है इस बात की कि पॉइंट चार्ज किसे बोलते हैं। अब कुछ इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स जो बहुत जरूरी हैं Coulomb's Law को अच्छी तरह समझने के लिए। तो पहली बात स्टार्ट करते हैं, Coulomb's Law फॉलो करता है इनवर्स स्क्वायर लॉ। आखिर इनवर्स स्क्वायर लॉ क्या है? है F is proportional to one upon R square. जो फॉर्मूले में आपने देखा था F is equal to one upon four pi epsilon naught Q one Q two upon R square आ रहा था, यानी force one upon R square के प्रोपोर्शनल है, यानी ये इसे बोलते हैं इनवर्स स्क्वायर लॉ। दूसरा बड़ा इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है कि Coulomb's Law एक सेंट्रल फोर्स होता है। सेंट्रल फोर्स का मतलब क्या है? सेंट्रल फोर्स का मतलब है कि ये एक्ट करता है along the line joining the centre of two bodies. इन दो चार्जेस के सेंटर्स को आप मिला दीजिए, ये जो लाइन मिलाई गई है इसी लाइन के अलोंग, या तो इधर या अंदर, या तो ये बाहर लगेगा या ऐसे अंदर लगेगा, इसी लाइन के अलोंग ये फोर्स एक्ट करता है। तो ये, ये लाइन कौन सी है? सेंटर टू सेंटर से मिलाने वाली लाइन। तो जो forces along the line joining the centre of two bodies act करते हैं उन फोर्सेस को हम बोलते हैं सेंट्रल फोर्स। इसीलिए इसको कहा जाता है कि ये जो कूलम्ब्स फोर्स है, कूलम्बियन फोर्स है, वो एक सेंट्रल फोर्स होता है, क्योंकि ये along the line joining the centres of the two bodies act करता है। तीसरा बड़ा इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट बेटा, two charges exert equal and opposite forces on each other. मतलब एक चार्ज जो दूसरे पर फोर्स लगाता है उतना ही चार्ज पहले पर फोर्स लगाता है। इस पर अगर इसने लगाया है एफ फोर्स तो इसने भी इस पर लगाया है एफ फोर्स। तो ये एक्शन रिएक्शन पेयर फॉलो कर देते हैं, यानी न्यूटन्स थर्ड लॉ को फॉलो करते हैं। मैं जितना लगा रहा हूं तुम पे फोर्स, तुम लगाओगे मुझ पे सेम फोर्स। तो इक्वल एंड अपोजिट फोर्सेस इसके ऊपर लगते हैं। कुछ और कॉन्सेप्ट्स की बात करते हैं जो बड़ा इंपॉर्टेंट है आपके जानने के लिए। Coulomb's Law is a conservative force. Coulomb's Law conservative force होता है। कंजर्वेटिव फोर्स क्या होते हैं? ये पाथ डिपेंडेंट नहीं होते, केवल इनिशियल एंड फाइनल पॉइंट से इनको मतलब होता है। यानी अगर आप इलेक्ट्रिक फोर्स को, इलेक्ट्रिक चार्ज को इलेक्ट्रिक फील्ड में कहीं एक जगह से दूसरी जगह ले जाएँगे तो किस रास्ते से ले गए हैं इसका मतलब, इससे कोई लेना देना नहीं है, केवल इतना लेना देना है कि इनिशियल और फाइनल पोजीशंस क्या हैं। तो वर्क डन पाथ पे डिपेंड नहीं करेगा, ये कंजर्वेटिव फोर्स होता है। दूसरा अगला इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है कि Coulomb's Law मीडियम पर डिपेंड करता है। जैसे मान लीजिए आपने वैक्यूम में दो चार्जेस लिए हैं, उन पे लगने वाला फोर्स कितना है बेटा, एफ। अब इन्हीं सिस्टम को हम पानी में डुबकी मरवा देते हैं, पानी में डुबो देते हैं, तो अब इसके बीच में मीडियम बदल गया, पहले वैक्यूम था, अब आ गया है वाटर। तो पानी की वजह से अब जो फोर्स लगेगा ये F1, वो कितना लग जाएगा, F बाई एट्टी। एग्जाम्पल के लिए मैंने ये एग्जाम्पल लिया है, यानी आप इससे ये टेक अवे लेंगे कि मीडियम बदलने से कूलामियन फोर्स यानी कूलाम वाला जो फोर्स है वो बदल जाता है, है ना। इस बात को पकड़ के रखना है। ग्रेविटेशनल फोर्स नहीं बदलता था, ध्यान रखना, लेकिन इलेक्ट्रिकल फोर्सेस, ये जो कूलामियन फोर्सेस हैं ये बदल जाते हैं, इसको पकड़ के रखने की जरूरत है। Coulomb force is a long range force. सवाल ये उठता है कि जो कूलाम का फोर्स है वो कितनी दूरी तक काम करता है, छोटी से छोटी दूरी क्या है, बड़ी से बड़ी दूरी क्या है। तो छोटी से छोटी दूरी है न्यूक्लियर रेंज, आपने मैंने मेंशन भी किया है, आर की पावर टेन की पावर माइनस फिफ्टीन मीटर, जो कि न्यूक्लियस के अंदर भी कूलाम्बियन फोर्स काम करता है इतनी छोटी डिस्टेंस पर, और यूनिवर्स वाली जो डिस्टेंस है टेन की पावर एटीन मीटर वहाँ तक काम करता है, यानी बहुत छोटी से छोटी दूरी और बहुत बड़ी से बड़ी दूरी तक ये एप्लीकेबल होता है, बढ़िया काम करता है। इसीलिए बोलते हैं कूलाम फोर्स क्या होता है, एक लॉन्ग रेंज फोर्स। अब आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी इंफॉर्मेशन कि अगर आप चाहते हैं कि बड़े ही अच्छी तरीके से Physics को इलेवेंथ ट्वेल्थ की आप मेरे साथ पढ़ सकें तो आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं द्रोणा बैच के अंदर। ये द्रोणा 1.0 है क्लास इलेवेंथ Physics के लिए, पूरे का पूरा इजी भाषा में मैं सारे कॉन्सेप्ट आपके क्लियर करा दूँगा। और द्रोणा है 2.0 Class 12 Physics के लिए बेटा लाइव कोर्स है, आप जुड़ सकते हैं, आपको डेरिवेशन, न्यूमेरिकल कॉन्सेप्ट सारे क्लियर हो जाएँगे। जो बच्चे ये कोर्सेज में मेरे साथ क्लासेस में आना चाहते हैं वो Arvind Academy app को डाउनलोड कर लीजिए, डाउनलोड करके स्टोर सेक्शन में जाइए, वहाँ आपको कोर्सेज दिखेंगे, कोर्स के ऊपर क्लिक करेंगे तो I am interested का एक बटन दिखेगा, क्लिक करेंगे तो आपको मैसेज आ जाएगा, व्हाट्सएप पर मैसेज और एसएमएस वाला भी आपको आ जाएगा। वो पेमेंट लिंक होगा, पेमेंट करके आप इंस्टेंटली कोर्स एक्टिवेट हो जाएगा और आप मेरे साथ जुड़, जुड़ सकते हैं। तो Arvind Academy app का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूं, क्लिक करके डाउनलोड कर लीजिए और द्रोणा बैच में मेरे साथ जुड़ जाइए। अब अगली बात हम लोग करते हैं, आगे बढ़ते हैं, वापस आते हैं टॉपिक पर। देखिए कूलाम फोर्स की जब हम बात कर रहे हैं तो फोर्स तो एक वेक्टर क्वांटिटी होता है। हमने जो बातें भी कही थी वो तो केवल मैग्नीट्यूड बताया था कि भाई एफ की value one upon four pi epsilon naught Q one Q two upon R square होगी। ये तो स्केलर फॉर्म कूलाम्स का हुआ, का हुआ, केवल मैग्नीट्यूड बताया, डायरेक्शन का क्या, तो डायरेक्शन भी यानी मैग्नीट्यूड डायरेक्शन दोनों बताने के लिए हम vector form of Coulomb's law को साथ में लेते हैं। अब यहाँ पर एक डायग्राम मैंने बताया, बनाया है, ये Q1 charge, Q2 charge, इनके बीच का डिस्टेंस R है और कुछ यहाँ वेक्टर्स लिखे हैं। इन वेक्टर्स का मतलब क्या है ये मैं जल्दी से आपको समझाता हूं, जैसे बात समझ में आए। जैसे पहला वेक्टर यहां पे लिखा हुआ है, देखिए F21। इस F21 का मतलब क्या होता है? फोर्स ऑन सेकेंड चार्ज, इस पर ये सेकेंड चार्ज है ना नंबर 2, तो force on 2 due to 1, force on 2 जो पहले लिखा है उस पर फोर्स लग रहा है और बाद में जो लिखा वो लगा रहा है, तो ये क्या हो गया? Force on 2 due to 1, इस पे लगने वाला फोर्स इसके द्वारा जो लगाया जा रहा है। यही बात देखिए यहां पर मेंशन कर दी, force on charge Q2 due to Q1। इसी तरीके से अगर हम बात करेंगे F12 की, तो force on 1 due to 2, तो यही बात यहां लिखी है, force on charge Q1 due to Q2। तो ये भाषा आप समझ गए होंगे F21 F12 का मतलब क्या है। दूसरा, ये जो यूनिट वेक्टर लिखे हैं इसके बारे में भी आपको जानकारी दे देता हूं। जैसे मैंने यहां पे मेंशन भी कर दिया है कि R12 अगर लिख दिया गया है तो R12 का मतलब है, होता है unit vector from 1 to 2। ये डायरेक्शन भी देखिए एरो से बनाया है, तो unit vector from charge Q1 to Q2। अब इसी तरह अगर मैं सेकंड वाले चार्ज की बात करूं, ये यूनिट वेक्टर की बात करूं R21, तो यूनिट वेक्टर है 2 से 1 की तरफ, 2 से 1 की तरफ, 2 1 का मतलब 2 से 1 की तरफ, 1 2 का मतलब 1 से 2 की तरफ। और ये बातें देखिए यहां पर मैंने मेंशन भी कर दी कि R12 R21 vector क्या होता है। अब कई बच्चों को हो सकता है कंफ्यूजन हो कि यूनिट वेक्टर होता क्या है। तो यूनिट वेक्टर आपको पता है, अगर आपको निकालना होता है तो आप किसी भी वेक्टर क्वांटिटी को उसके मैग्नीट्यूड से डिवाइड कर देंगे। जब डिवाइड कर देते हैं तो उसका वो बन जाता है यूनिट वेक्टर। आर कैप से दिखाते हैं यूनिट वेक्टर, ये आर वेक्टर है और इसका मैग्नीट्यूड आर लिखा है जिससे आपने डिवाइड किया है। तो यूनिट वेक्टर क्या रहा, जिसका मैग्नीट्यूड 1 है और जो केवल डायरेक्शन देने के लिए लगाया जाता है। कहीं पर हम लगा देंगे तो डायरेक्शन देगा, मैग्नीट्यूड तो 1 है, मैग्नीट्यूड नहीं चेंज करेगा, केवल डायरेक्शन बताएगा। तो ये रहा इसका vector form of Ohm's law या vector form of Coulomb's law. F21 vector form में देखिए तीर लगा हुआ है वेक्टर फॉर्म में, यानी फोर्स ऑन 2, इस पे लगने वाला फोर्स ड्यू टू 1, इसके द्वारा F21, 1 upon four pi epsilon naught Q one Q two upon R square, ये तो हो गया बेटा मैग्नीट्यूड। और साथ में आर कैप 1 2 का मतलब आप जान रहे हैं 1 से 2 की तरफ, आ, 1 से 2 की तरफ ये वाला डायरेक्शन, ये यूनिट वेक्टर, ये देखिए 2 1 है, ये 1 2 है, इस तरीके से समझ के चलेंगे। और आपको दिखाई भी पड़ रहा है कि यहां पर रिपल्सिव फोर्स है, फोर्स का डायरेक्शन इधर है, तो फोर्स ये किसकी डायरेक्शन में, आर वन टू की डायरेक्शन में है, इधर फोर्स लग रहा है इधर, तो इसलिए देखिए ये दोनों एक ही डायरेक्शन में है। अगर उल्टे होते तो यहां माइनस साइन लिखा होता। तो this is the vector form of Ohm's law, इसी vector form of Coulomb's law. इसी तरह एफ वन टू को लिख सकते हैं आप। एफ वन टू का मतलब हो गया force on 1 Due to two second charge, और यहाँ one upon four pi epsilon naught Q one Q two upon R square, ये मैग्नीट्यूड है, और डायरेक्शन के लिए आर कैप यानी यूनिट वेक्टर टू वन का इस्तेमाल किया गया। यहाँ देखिए ये जो लिखा है इसका उल्टा है, कुछ बुक्स में ये सेम लिखते हैं लेकिन इसका मतलब उल्टा कर देते हैं वो, तो उससे घबराना नहीं है आपको, बिल्कुल सही कॉन्सेप्ट है, इसको पकड़ के आप चल सकते हैं। अब आगे की हम लोग बात करते हैं बेटा, इसके एप्लीकेशन या एक न्यूमेरिकल लगाते हैं। यहां देखिए लिखा what is the force between two small charge spheres. दो स्मॉल चार्ज स्फीयर्स हैं जिसपे चार्जेस हमको दे रखे हैं, this one and this one, जो 30 सेंटीमीटर अपार्ट हैं एयर में। जब एयर बोला जाए तो आप उसको वैक्यूम ही समझ लीजिएगा। तो आपके समझने के लिए मैंने फोटोग्राफ बना दी है, देखिए ये फोटो है, दो चार्ज यहां पर हैं, इनके बीच 30 सेंटीमीटर का ये देखिए डिफरेंस है, और ये चार्ज Q1 और ये Q2 की वैल्यू है। आप जानते हैं कि ये इस पर रिपल्शन का फोर्स लगेगा क्योंकि दोनों सेम चार्ज हैं, लाइक चार्जेस हैं। बड़ी अच्छी बात है। अब जो फॉर्मूला होता है Coulomb's Law का one upon four pi epsilon naught Q one Q two upon R square, ये फोर्स का फॉर्मूला है। इसी में उठाकर आप सारी वैल्यूज को पुट कर दीजिए। जैसे आपने one upon four pi epsilon naught की जो वैल्यू थी वो याद की थी नाइन इंटू टेन की पावर नाइन, Q1 की वैल्यू हो गई टू इंटू टेन की पावर माइनस सेवन, Q2 की वैल्यू हो गई थ्री इंटू टेन की पावर माइनस सेवन, और आर कितना है 30 सेंटीमीटर है, तो इसको मीटर में चेंज कर लीजिए तो 30 इंटू टेन की पावर माइनस टू का स्क्वायर, और इसे आप सॉल्व करके जब आप लिखेंगे तो वैल्यू आ जाएगी सिक्स इंटू टेन की पावर माइनस थ्री न्यूटन। ये हुआ मैग्नीट्यूड। और किस तरह का बिहेवियर है, रिपल्सिव इन नेचर, यानी एक दूसरे को रिपल कर रहे हैं। तो इस तरीके से ये एप्लीकेशन भी हो जाता है, आराम से इसको आप नोट भी कर सकते हैं। जो बच्चे ये चाहते हैं कि ये जो मैंने आपको पढ़ाया है बिल्कुल सटीक कम टाइम में पूरी जानकारी, उसका प्रेजेंटेशन चाहते हैं तो Arvind Academy Telegram Channel को ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन के अंदर। और हां, Arvind Academy Channel को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा Physics के टॉप क्वालिटी कंटेंट के लिए क्लास इलेवन ट्वेल्थ के लिए। Thank you very much, wish you all the best.